कि नमस्कार दुस्तों दुस्तों आज में आप लोग को बताऊंगा मुभी सफर आई आड़ सी टी सी रेनूवल के बारे में अगर आप मोभी सफर के आई रर्षीटी सी एजट है तो अगर आपने साल भर यूज कर लिया आप उसको रेनुवल कराना है कि नहीं कराना है देखे यहाँ पर जो सोपिंग पर हम इस पर ओपन करते हैं देखे यहाँ पर लिखा गया है I.R.C.T.C. अगर आप एजेंट बनते हैं तो एक बार आपको 299 रुपए पे करने होंगे तो उसके बाद आपको I.R.C.T.C. लाइव टाइम के लिए रेनुवल फिरी दिया गया है दोस्तों अगर आप I.R.C.T.C. से टिकट निकालते हैं अगर आप तीन महीने लगाता टिकट नहीं निकालने हैं तो आपका I.R.C.T.C. तभी बंद होगा उसके पहले नहीं बंद होगा रेनुवल में आपको कुछ नहीं करना है एटोमेटिक जब आपका सालवर पूरा हो जाएगा तो एटोमेटिक ये रेनुवल हो जाएगा आपको कुछ नहीं करना, अगर आप अगे आजेंट से बात करेंगे तो आपको यहीं बताएंगे, जो मैं आपको रहा हूँ, आपको रेनुवल नहीं कराना है, आपका एटोमेटिक रेनुवल हो जाएगा, आप से काम कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी, देखें यहाँ पर एक यहाँ पर पोटो चला देखें यहाँ पर लिखा है lifetime renewal free तो आपको renewal नहीं कराना है यहाँ अगर आप IRCTC के agent हैं तो आपको renewal नहीं कराना है आपका वही ID password चलेगा जो पहले आपको दिया गया है देखें यहाँ पर lifetime renewal लिखा गया है आप इससे काम कर सकते हैं अगर आप तीन महीने लगाता कोई भी टिकेट नहीं निकाले तो आपका agent ID बंध हो सकता है बस दो तो आज की वीडियो मितना है